नमस्कार साथियों, exampur परिवार के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं दिलावर सिंह परिहार आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हम है exampur कलम से क्रांति। सभी स्टूडेंट्स को नर्मदे हर, जय महाकाल। तो फटाफट शानदार तरीके से सेशन से जुड़ जाइए, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं animal kingdom पार्ट थ्री के बारे में। जी हां साथियों, animal kingdom के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो साथियों आपके एग्जाम में सीधे तौर पर देखने को मिलेंगे। तो भाई साहब बिना देरी किए भाई साहब सुरेखा जी, रुद्रा जी और संदीप विश्वकर्मा जी और जितने भी मेरे प्यारे साथी भाई जुड़े हुए हैं, सभी क्या करेंगे, जल्दी जल्दी क्या करेंगे, सेशन को शेयर करेंगे और अपने ज्यादा से ज्यादा साथियों को क्या करेंगे, सेशन से भाई साहब जोड़ लेंगे। ठीक है, तो भाई जल्दी जल्दी क्या कर दो भाई, लाइक और शेयर ठोक दो फटाफट, और क्या कर दो भाई, अपने ज्यादा से ज्यादा साथियों को जोड़ लो इस शानदार सेशन से। ठीक है, चलिए एक बहुत ही शानदार मोटिवेशनल कोट कि भाई एक अच्छी शिक्षा ही बेहतर भविष्य की नींव होती है। बिल्कुल साथियों, कोई दो राय नहीं है, मतलब जो आपकी एक बेहतर शिक्षा जो आप आज आप लेंगे वही क्या होगी साथियों, आपका भविष्य या फ्यूचर क्या करेगी, डिसाइड करेगी। तो भाई बेहतर तरीके से आप लोग पढ़ें, बेहतर तरीके से चीजें एक तरीके से गेन करें और क्या करिए, एग्जाम निकालकर अपने जीवन को क्या बनाइए, सफल बनाइए। ठीक है भाई, चलो <coughs> बिल्कुल भाई सभी को गुड मॉर्निंग, राधे राधे। अच्छा, उसके पहले आपको मैं टाइम टेबल बताना चाहूंगा भाई साहब। टाइम टेबल क्या बताना चाहूंगा कि यहां पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि भाई एमपी पुलिस स्टेनो के लिए, एमपी पुलिस और स्टेनो के लिए साथ साथ में जो हमारी यूट्यूब की क्लास का टाइम टेबल है वो सामने लिखा हुआ है आपके। ठीक है, सात बजे यहां पर किसकी क्लास रहेगी, अतुल सर की रहेगी भाई साहब करंट अफेयर्स की। आठ बजे अमित सर की रहेगी मैथ्स की। नौ बजे से मेरी रहेगी साइंस की क्लास। दस बजे से सोनल मैम की रीजनिंग की क्लास। ग्यारह बजे से वासुदेव सर की एमपीजीके की क्लास और बारह बजे से गौरव सर की इंग्लिश की क्लास और छह बजे निशांत सर की मैथ की क्लास। तो मेरे प्यारे साथियों, ये तुम्हारा क्या है, एमपी पुलिस और स्टेनो का एक टाइम टेबल है जो कि तुम्हें क्या करना है, फॉलो करना है और सुबह सात बजे से रेगुलर तुम्हें क्लासेस अटेंड करनी है। समझ गए ना? बिल्कुल। इसके अलावा ये जो दूसरा टाइम टेबल है क्या है, एमपीपीएससी सामर्थ्य बैच का है भाई। तो इसमें जो तमाम जो क्लासेस आपको यहाँ पर दिख रही हैं भाई, computer, geography, Hindi, economics, history, science, polity, geography और जीके जीएस, तो इन क्लासेस को भी क्या कर सकते हैं आप लोग अटेंड कर सकते हैं और अपनी तैयारी को क्या कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं। तो I hope कि आप क्या करेंगे, इन सारी क्लासेस का क्या लेंगे, फायदा लेंगे। चलो भाई साहब आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं भाई साहब। क्विक रिकैप आज का देख लेते हैं कि कल की क्वेश्चन से कितने तुम्हें बन रहे हैं। फटाफट क्विक रिकैप कर लेते हैं और देखते हैं कि भाई साहब कितने आंसर तुमसे बन रहे हैं। ठीक है, चलो पशु और भैंस डैश परिवार से आते हैं, तो भाई साहब ये इसका फटाफट कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर चाहिए, क्योंकि मैंने कल ही तुम्हें बताया था। नन ऑफ these क्यों लिखा लिखा गया है, क्योंकि भाई याद रखिएगा इन तीनों में से वो किसी कैटेगरी में नहीं आ रहा था। कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना है किस कैटेगरी में आएंगे पशु और भैंस। कल का तुम्हारा क्वेश्चन है, तुम्हें बताया भी हुआ था। मेंढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं भाई साहब? तीन लिखे हुए हैं साफ तौर पर, ठीक है। कॉकरोच, झींगा और केकड़े के होते हैं, याद रखना कंबाइन आई, मतलब संयुक्त नेत्र होते हैं उन दोनों के, कंबाइन आई होती है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। यहां पर देखो भाई, मवेशी या अन्य पशुधन का आहार क्या है भाई? चारा है या फूडर है? कल की क्लास का क्वेश्चन है। इनमें से कौन सी मछली नहीं है? तो भाई जो वेल है वो क्या है? मैमल है या स्तनधारी है? क्या है भाई साहब? स्तनधारी, जिसे तुम क्या कहोगे? मैमल्स कहोगे, जबकि वो क्या है? फिश नहीं है। दुग्ध उत्पादन हेतु कौन सा चारा पोषक तत्व अनिवार्य है? तो याद रखना है प्रोटीन, मतलब कि दूध उत्पादन के लिए बेसिकली क्या है, चारे में प्रोटीन होना जरूरी है, इतना तुम्हें ध्यान में रखना है। समझ गया मेरी बात ना? जल्दी से, बिल्कुल भाई जल्दी से वो जो मैंने क्वेश्चन पूछा था गाय और भैंस वाला, उसका आंसर दो जरा, जल्दी से दो भाई, ठीक है ना, फटाफट दो, क्योंकि कल पढ़ा चुका हूं और आंसर चाहिए ही चाहिए मुझे, ठीक है। चलो ठीक है, तो चलो इसे स्किप करते हैं क्योंकि ये काफी बड़ा क्वेश्चन है, कल बता दिया था क्या कैसा था सारी चीजें, ठीक है ना, बिल्कुल। देखो यहां पर संघ एनिलिडा एवं मोलस्का की योजक कड़ी, तो भाई याद रखना है नियो पिलीना को कहते हैं भाई, ठीक है। इसकी पोषण विधि होलोफाइटिक है, तो युगलिना की, युगलिना की जो पोषण विधि है वो क्या है भाई साहब? होलोफाइटिक है, मतलब सिंपल सी बात है, ये क्या कर सकता है, आप बोल सकते हैं आपका खुद भी भोजन बना सकता है, दूसरों पे भी डिपेंड हो सकता है। मतलब बेसिकली ये आपका एनिमल, मैंने तुम्हें बताया था कि ये भाई साहब एनिमल और प्लांट, एनिमल और आपके प्लांट के क्या है बीच की चेन कहा जाता है इसे, समझ गए मेरी बात ना। तो एनिमल और प्लांट के बीच की चेन किसे कहा जाता है? युगलिना को कहा जाता है, इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो, मोलस्का की किस प्रजाति से व्यावसायिक मोती प्राप्त किया जाता है? तो भाई पिगडेंटा, किससे भाई साहब? पिगडेंटा। तो ध्यान में रखना मोलस्का में जो क्या होता है, पिगडेंटा वल्गैरिस होता है, पिगडेंटा वल्गैरिस होता है। ये बेसिकली क्या है, मोती का आपका नाम भी है, समझ गया मेरी बात ना। तो पिगडेंटा वल्गैरिस मोती का नाम है और पिगडेंटा प्रजाति से क्या प्राप्त किया जाता है, व्यावसायिक मोती प्राप्त किए जाते हैं, कमर्शियल पर्ल्स यहां से ऑब्टेन किए जाते हैं। चलो भाई आगे, यह सैंग्यूवोरस होते हैं, तो याद रखना है आपका मच्छर क्या होते हैं, सैंग्यूवोरस होते हैं, कल की क्लास के अंदर बताया हुआ है। निम्नलिखित जीवों में से कौन कूटपाद, जिसे तुम क्या कहते हो, स्यूडोपोडिया कहते हो, की मदद से चलता है? तो जल्दी जल्दी बता दो भाई, स्यूडोपोडिया या कूटपाद की मदद से तुम्हारा अमीबा चलता है, तुम्हें ध्यान में रखना है, ठीक है।
ठीक है, तो स्यूडोपोडिया से कौन चलता है भाई साहब, ध्यान में रखना तुम्हारा अमीबा चलता है, समझ गए ना। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखते हैं भाई साहब कितने लोग सही आंसर दे रहे हैं। ठीक है, कितने लोग सही आंसर दे रहे हैं भाई, बिल्कुल आंसर वगैरह तो आ ही नहीं रहे लोगों के। निम्न में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? फ्रॉग, मेंढक क्या लेता है? अपनी त्वचा से सांस लेता है। निम्नलिखित में से कौन से वर्ग के जंतु समतापीय होते हैं? मतलब आपसे पूछा गया तो जो वेल हो गया है, पेंगुइन हो गया है और बैट हो गया, वो पीजन हो गया है, वेल हो गया है, पीजन हो गया, बैट हो गया, मतलब सिंपल सी बात है तुम्हारा वेल, कबूतर और जो चमगादड़ है वो क्या है, समतापीय जंतु है आपके। ठीक है, ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं कहीं ना कहीं पे, तो भाई देखते जाओ, कल की क्लास के क्वेश्चन है, फटाफट देखो कि कितने बन रहे हैं और कितने नहीं बन रहे हैं। बिल्कुल भाई उषा लोधी जी गुड मॉर्निंग। ठीक है, चलो, और आंसर भाई देते जाएंगे, आंसर देते जाएंगे फटाफट फटाफट। ठीक है, कोई अनजान क्वेश्चन तो है नहीं भाई, सब कल कर चुके हैं, उसका एक रिवीजन करवा रहा हूं पांच मिनट में, तो भी तुमसे नहीं बन रहे हैं। कीवी चिड़िया कहाँ पाई जाती है भाई साहब? न्यूजीलैंड में पाई जाती है, कल ही देखा था। वे प्राणी जो विशिष्ट रूप से समुद्री जल में वास करते हैं तथा उनमें जल संवहन तंत्र व आर्य समिति होती है, उन्हें इकाइनोडर्मेटा में रखा गया है। कहां रखा गया है? इकाइनोडर्मेटा में रखा गया है। समझ गए मेरी बात ना? ये क्वेश्चन आपका ऊपर हो चुका है। ठीक है, चलिए, मधुमक्खी और कीड़े किस वर्ग से संबंधित है भाई? इंसेक्टा वर्ग से संबंधित है। किससे? इंसेक्टा से संबंधित है। ठीक है, इसे हम स्किप करते हैं, कल ही हो गया था। ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि <clears throat> आज के भी क्वेश्चन करने हैं फटाफट। <clears throat> निम्न में से किस परजीवी जंतुओं को उत्पादन अधिकतम संख्या में किया जा, जाता है? रैट्स हो जाएगा इसका आंसर। निम्न में से किस परजीवी जंतुओं का उत्पादन अधिकतम संख्या में किया जाता है? रैट्स हो गया उसका आंसर। ठीक है, जीव विज्ञान में स्पंज क्या है? तो याद रखना स्पंज एक एनिमल है, इतना तुम्हें ध्यान रखना है। स्पंज जो है वो तुम उसे एनिमल कह सकते हो, जंतु होगा वो। समझ गया मेरी बात ना? बिल्कुल चीजें समझ में आ रही सभी लोगों को ना? बिल्कुल सेशन को शेयर करते चलेंगे भाई साहब। ठीक है, चलो, डैश नामक एक प्लेटफॉर्म में बहुत सामान्य आंखें होती है जो वास्तव में केवल आंखों के धब्बे होते हैं जो प्रकाश का पता लगाते हैं। तो याद रखना है प्लेनेरिया। जो प्लेनेरिया होता है प्यारे साथियों, मान लीजिए प्लेनेरिया है तुम्हारा, तो बेसिकली क्या बता दूं, प्लेनेरिया में ऐसा लगेगा कि ये दो आंखें हैं, पर वो आंखें नहीं रहेंगी, वो क्या रहेंगे, केवल लाइट का पता लगाने के लिए क्या रहेंगे, एक तरीके से एक आंखों में धब्बे रहेंगे। समझ गए मेरी बात ना? आंखों के धब्बे, आंख नहीं रहेगी। समझ गए मेरी बात ना? चलो, डैश शरीर कोशिका की दो परतों से बना होता है, सीलेंट्रेटा। सीलेंट्रेटा का शरीर क्या होता है? दो परतों से बना होता है। द्विखंडन द्वारा प्रजनन होता है अमीबा में। अमीबा में होता है, मतलब एक अमीबा होगा, वो क्या करेगा, दो अमीबा में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, और इसे कहेंगे आप क्या, इसे आप कहोगे द्विखंडन, मतलब दो पार्ट में डिवाइड होना। समझ गए ना? बिल्कुल।
क्लियर है? चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो लेट्स स्टार्ट, आज की क्लास हम शुरू करते हैं। अब तुम्हें पता होना चाहिए कि कल के क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन तुमसे बन रहे हैं और कितने नहीं बन रहे हैं। डेली डेली तुम्हारा क्या करा देता हूं, एक क्विक रिकैप करा देता हूं कि भाई साहब जान लो कि कितने पानी में हो। क्या कह रहा हूं भाई, जान लो कि कितने पानी में हो। शुरुआत करते हैं आज की क्लास का भाई साहब, ठीक है। और ईमानदारी से देखा करो कि भाई कितने तुमसे बने और कितने तुमसे नहीं बने, समझ रहे हो ना। चलो देखो, निम्नलिखित जानवरों में से कौन सा ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है, मतलब आप बोल सकते हैं त्रिस्तरीय नहीं है, इनमें से कौन सा, which of the following animal is not triploblastic, तो इनमें से कौन सा त्रिस्तरीय नहीं है या ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है, ये तुम्हें बताना है भाई साहब, ठीक है। तो फटाफट बता दो कौन सा ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है, जेलीफिश, एस्केरिस, केचुआ या प्लेनेरिया। तो बेटा ध्यान में रखना यहां पर इन सारों जानवरों में से जो तुम्हारा क्या हो जाएगा, जेलीफिश हो जाएगा। नोट डाउन करना, जो जेलीफिश हो जाएगा वो क्या हो जाएगा तुम्हारा, ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं होगा। समझ गए मेरी बात ना। बाकी तीन तीनों एस्केरिस, केचुआ और प्लेनेरिया, समझ गए मेरी बात ना। ये एस्केरिस, केचुआ और प्लेनेरिया ये क्या है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है। और ध्यान में रहिए संघ एनिलिडा के अंतर्गत आते हैं, इस बात को ध्यान में रखना है। कहां पर आते हैं भाई साहब, एनिलिडा के अंतर्गत आते हैं। तो आंसर भाई सी नहीं होगा, आंसर तुम्हारा क्या हो जाएगा, जेलीफिश इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए मेरी बात ना, क्या हो जाएगा भाई साहब, जेलीफिश इसका राइट आंसर तुम्हारा हो जाएगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है ना, ठीक है। चलो भाई, तो यहां पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। गलत मत करिए भाई, ठीक है, गलत मत करिए, सेशन को शेयर करते जाना है सभी को। जल्दी से इसका राइट आंसर बताओ भाई, क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं हम। क्वेश्चन क्या है भाई साहब, निम्न में से कौन सा जीव वह है जो विखंडन द्वारा प्रजनन करता है। आपको बताना है which of the following organism does it reproduct by fission. तो जल्दी बता दो भाई, इनमें से कौन सा जो जीव है जो क्या करता है प्यारे साथियों आपका जो रिप्रोडक्शन करता है, किसके थ्रू करता है भाई साहब, आपका विखंडन के थ्रू करता है या डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू करता है, ठीक है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी बता दो भाई साहब किसके अंदर क्या होता है आपका विखंडन होता है। समझ गया मेरी बात ना, तो फटाफट बताओ भाई क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो डी आंसर आ रहा है स्पाइरोगायरा। तो बिल्कुल मेरे प्यारे साथियों स्पाइरोगायरा तुम्हारा आंसर क्या है, बिल्कुल सही है। समझ गया मेरी बात ना। तो जो स्पाइरोगायरा होता है प्यारे साथियों उसमें क्या होता है, तुम्हारा विखंडन होता है। मतलब स्पाइरोगायरा क्या होता है, अलग अलग पार्ट में टूटता है। जैसे देखो यहां पर डायग्राम लगाया हुआ है, ये देखो <clears throat> ये रहा तुम्हारा क्या, स्पाइरोगायरा, ये क्या रहा तुम्हारा स्पाइरोगायरा रहा। तो ये जो स्पाइरोगायरा है प्यारे साथियों, ये देखो ये टूट कर क्या हो गया, दो पार्ट में क्या हो गया तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूट हो गया, और क्या हो गया इसमें विखंडन हो गया, और क्या हो जाएगा बेसिकली ये नया क्या बनाएगा, स्पाइरोगायरा बनाएगा। समझ रहे हो ना। अच्छा यहां पर सर ये डायग्राम क्यों लगाया है आपने, तो बेटा ये क्या है तुम्हारा, सर ये हाइड्रा है। क्या है भाई साहब, हाइड्रा है। देखो यहां ऑप्शन में था हाइड्रा, हाइड्रा था, ठीक है। हाइड्रा के बारे में भी जान लो। तो याद रखना है विखंडन तो किसमें होगा, स्पाइरोगायरा में होगा, समझ गए ना। और यहां पर अगर हाइड्रा में पूछ ले तो बेटा हाइड्रा में मुकुलन होगा। क्या होगा भाई साहब, मुकुलन होगा, समझ गए मेरी बात ना। तो देखो मुकुलन का मतलब क्या है, ये एक हाइड्रा है, धीरे धीरे क्या होगा, एक इस तरीके का क्या निकलेगा, शेप निकलेगा, स्ट्रक्चर निकलेगा, और वो शेप क्या होगा आने वाले समय में टूट के अलग हो जाएगा और एक नया क्या बनाएगा, हाइड्रा बनाएगा। तो हाइड्रा में क्या होता है, मुकुलन होता है। और साथियों याद रखना स्पाइरोगायरा में क्या होता है, आपका फिजन होता है, या बोल सकते हैं आपकी भाई डिस्ट्रीब्यूशन होता है, और डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू नए स्पाइरोगायरा तुम्हारे क्या हो जाते हैं, बन जाते हैं। इस बात को बहुत अच्छे से क्या करना, ध्यान में लेके चलना है। तो आंसर हो जाएगा आपका यहां पर स्पाइरोगायरा। प्लाज्मोडियम क्या है, तो याद रखना सर ये एक परजीवी है, सर एक ये परजीवी है जिसे तुम क्या कहते हो, पैरासाइट कहते हो। क्या कहते हो, पैरासाइट कहते हो। इतना तुम्हें ध्यान में रखना है, ठीक है ना। प्लेन एरिया वही आपका केचुए जैसा आपका क्या होता है, स्ट्रक्चर होता है, जिसमें आपकी नाम मात्र के लिए आंखें पाई जाती हैं, समझ गए ना। नाम मात्र के लिए मतलब कि <coughs> देखने में लगेगा कि <coughs> आंखें हैं पर वो आंखें नहीं होंगे, समझ गए। चलो भाई आगे आगे बढ़ते हैं, जल्दी से बताएंगे क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका, ठीक है। डैश के प्राणी अगतिशील होते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Are the animals of dash are mobile, मतलब बेसिकली आपको बताना है कि जो चल नहीं सकते, मतलब समझ रहे हो ना, मतलब उसमें प्रचलन अंग का क्या होता है, अभाव होता है भाई। पोरीफेरा, सीलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थीस या नेमेटोडा, तो फटाफट बता दो इनमें से कौन से जो जीव होते हैं वो क्या होते हैं, आपके अगतिशील होते हैं, मतलब चलने में सक्षम नहीं होते हैं। तो फटाफट बताओ। तो ध्यान में रखना जो पोरीफेरा होते हैं प्यारे मित्रों, क्या होते हैं, पोरीफेरा, नोट डाउन कर लेना। पोरीफेरा जो होते हैं वो क्या होते हैं तुम्हारे, चल नहीं सकते हैं, समझ गया मेरी बात ना, क्या नहीं हो सकते हैं, चल नहीं सकते हैं, समझ गए मेरी बात ना। तो बेसिकली तुम्हें ध्यान में रखना है कि आंसर हो जाएगा तुम्हारा आपका क्या, पोरीफेरा हो जाएगा, समझ गए ना। अच्छा यहां पे अगर आप प्लेटी हेलमिन्थीस की बात करो तो ये क्या हो जाएंगे, चपटे कृमि हो जाएंगे, चपटे कृमि हो जाएंगे, जिसे तुम कहोगे फ्लैट वॉर्म। क्या कहोगे, फ्लैट वॉर्म कहोगे। मतलब सिंपल सी बात है, जो तुम्हारे क्या होंगे, प्लेटी हेलमिन्थीस होंगे, उसमें क्या होंगे, फ्लैट वॉर्म, मतलब जो चपटे चपटे जितने भी जीव हैं वो सब कहां पर आएंगे, प्लेटी हेलमिन्थीस में आएंगे। इस बात को ध्यान में रखना है। सीलेंट्रेटा में बेसिकली तुम्हारे जो समुद्री जीव हैं और जिसके आप बोल सकते हो जो समुद्री जो सी में पाए जाते हैं वो सब सीलेंट्रेटास के अंतर्गत आ जाएंगे, समझ गए ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, Porifera will be the right answer, समझ गए। आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। क्या क्वेश्चन है? प्राकृतिक चयन, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Who gave the theory of natural selection? तो बता दो भाई साहब <coughs> नेचुरल सिलेक्शन का जो सिद्धांत है वो किसने दिया था? लैमार्क, हेवार्ड, चार्ल्स डार्विन या बेंजामिन फ्रैंकलिन? तो देखो मैं तुम्हें एक चीज क्लियर कर दूं कि जितने भी क्वेश्चन है कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं। जैसे तमाम क्वेश्चन रेलवे, एसएससी और अलग अलग स्टेट स्टेट के एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, वही क्वेश्चन तुम्हारे सामने ला रहा हूं। तो भाई बहुत अच्छे से पढ़ लेना इन क्वेश्चंस को कि क्योंकि यही क्वेश्चन घूम फिर के अलग तरीके से तुम्हारे सामने होंगे एग्जाम में और तुमसे बनने चाहिए, समझ रहे हो ना। तो जितनी भी क्लासेस तुम्हारी प्लांट किंगडम की हुई है, जितनी भी animal kingdom की चल रही है, उसे प्रॉपर देखो और उसके बाद प्रैक्टिस सेट लगाओ, बिल्कुल तुमसे क्या होगा, चीजें बनेंगी, डेफिनेटली बनेंगी, ठीक है। चलो बता दो भाई साहब किसने दिया था तुम्हारा, इसका राइट आंसर तुम्हारा क्या हो जाएगा? तो यहां पर आंसर सी आ रहा है, तो बिल्कुल सी है भाई। चार्ल्स डार्विन जो थे, ठीक है ना, उन्होंने क्या दिया था? डार्विनिज्म दिया था, मतलब डार्विनवाद दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था भाई ये क्या है आपका प्राकृतिक चयन, मतलब कि आप बोल सकते हो कि जो नेचर है वो चयन करता है कि किस जीव को कैसा बिहेव करना है, कैसा उसमें म्यूटेशन होता होना है, मतलब कैसा उत्परिवर्तन होना है और क्या बदलाव होने हैं, ये सब किस पे, आपके प्राकृतिक चयन के आधार पर होता है। तो इसका नियम किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने दिया था। इस बात को आपको ध्यान में लेके चलना है, समझ गए मेरी बात ना? बिल्कुल। जबकि अगर आप लैमार्क की बात करोगे तो लैमार्क ने ट्रेविरेनस के साथ, ट्रेविरेनस एक साइंटिस्ट के साथ क्या दिया था भाई? बायोलॉजी वर्ड दिया था। क्या दिया था? बायोलॉजी वर्ड दिया था भाई साहब, शब्द दिया था लैमार्क और ट्रेविरेनस ने दिया था। इतना तुम्हें ध्यान में लेके चलना है, समझ गए ना? बिल्कुल। <coughs> तो गलत बिल्कुल नहीं करना है भाई साहब, <coughs> सही सही करना है। और भाई साहब शेयर क्यों शेयर क्यों नहीं कर रहे हो, लाइक क्यों नहीं कर रहे हो, ये बताओ। लाइक करने में तुम्हारे हाथ ठंडा जाते हैं, जल्दी से लाइक करो यार, फटाफट लाइक करो और जल्दी जल्दी सेशन को शेयर करो। तो भाई जितने भी बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी सबसे पहले लाइक कर देंगे, ठीक है। लाइक की संख्या बढ़ जानी चाहिए बिल्कुल, समझ रहे हो ना, तुरंत। निम्न में से क्या अचल होते हैं और एक ठोस आश्रय सपोर्ट से जुड़े होते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि which of the following are immovable and attach to a solid shelter या फिर सपोर्ट, मतलब आप ये बोल सकते हैं कि ये चल नहीं सकते हैं और किसी न किसी एक सॉलिड सपोर्ट, मतलब या तो वो कोई चट्टान हो सकती है, तमाम चीजें कुछ भी हो सकता है, तो चट्टान वगैरह से चिपके हुए पाए जाते हैं। तुम्हें यहां पर बताना है प्लेनेरिया, समुद्री एनिमोन, साइकॉन या एस्कैरिस। तो फटाफट बता दो क्या हो जाएगा भाई साहब इसका राइट आंसर। तो देखो बेटा, जो तुम्हारा साइकॉन होगा, बहुत अच्छे से नोट डाउन करना, जो तुम्हारा साइकॉन होगा, तो बेटा जो साइकॉन होता है वो क्या होता है, किसी न किसी सरफेस से क्या होता है, चिपका हुआ पाया जाता है।
और वो चल नहीं सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा, साइकॉन हो जाएगा। बाकी प्लेनेरिया, समुद्री सी एनिमोन और एस्कैरिस ये सब क्या हो सकते हैं, चल सकते हैं, ये मूवेबल होते हैं। बाकी साइकॉन मूवेबल नहीं होता है, किसी न किसी सरफेस से चिपका हुआ पाया जाता है आपका, समझ गए। तो डी आंसर नहीं भाई, एस्कैरिस चल सकता है भाई, केचुए के जैसा होता है तो चल नहीं सकता। कितने बार तुम्हें एस्कैरिस बताया है, अगर वो केचुए के जैसा जीव है तो वो भाई सब चल क्यों नहीं सकता, बिल्कुल चल सकता है, साइकॉन नहीं चल सकते, समझ रहे हो ना। तो आंसर हो जाएगा साइकॉन भाई। तो आंसर क्या हो जाएगा भाई साहब आपका, आंसर हो जाएगा आपका Sycon will be the right answer, समझ गए ना। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं। चलो भाई जल्दी बता दो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना होता है? जल्दी से बता दो निम्नलिखित में से कौन सा शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना होता है, मतलब which of the following body is made up of two layer of cells. मतलब पूछा, पूछा जा रहा है यहां पर कि ऐसा कौन सा जीव है जिसका शरीर क्या होता है, दो परतों से मिलकर बना होता है। Liver fluke, planaria, tapeworm या हाइड्रा। तो बेटा याद रखना है जो हाइड्रा होता है, जो हाइड्रा होता है उसमें क्या पाई जाती है, दोहरी परतें पाई जाती हैं, समझ गए मेरी बात ना। तो कितनी परतें पाई जाती हैं आपकी, दोहरी परतें, मतलब डिप्लोब्लास्टिक होता है ये आपका, क्या होता है, दो परतों से मिलकर बना होता है, डिप्लोप्लास्टिक तुम्हारा हाइड्रा होता है, समझ गए ना। और सर हाइड्रा को हम कैसे पहचानेंगे, तो देखो यहां पर मैंने तुम्हें बताया भी हुआ है, ये वाला जो पोर्शन है तुम्हारा, ये जो है ना, ये बेसिकली क्या है तुम्हारा हाइड्रा ही है, ये तो स्पाइरोगायरा, ये हाइड्रा है। तो इसकी जो लेयर वगैरह, इसका जो क्या होता है शरीर होता है, ये क्या होता है, दोहरी परत से मिलकर बना होता है। आंसर क्या हो जाएगा, हाइड्रा हो जाएगा, लगा के आगे बढ़ जाना है, समझ गए मेरी बात ना। आंसर हो जाएगा हाइड्रा, समझ रहे हो ना, बिल्कुल भाई साहब। चलो क्लियर है, आगे बढ़ते हैं भाई साहब और देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन तुम्हारा क्या कहता है, ठीक है। चलो कोशिश करना भाई साहब इसकी सही आंसर देने की, ठीक है, कोशिश करना सही आंसर देने की, ठीक है। चलो बताओ निम्न में से कौन सा अंतः परजीवी का एक उदाहरण है, which of the following is an interparasitic is an example of. मतलब यहां पर पूछा गया है कि भाई आप बोल सकते हैं कि अंतः परजीवी मतलब कि किसी की बॉडी के अंदर रहने वाला जो पैरासाइट है, समझ गए मेरी बात ना, तो उसका एग्जाम्पल कौन सा है पूछा गया है, समझ गए मेरी बात ना। तो देखो फीताकृमि जिसे तुम टैपवॉर्म कहते हो, शरीर के जू, किलनी, सिर के जू। तो देखो भाई साफ तौर पे समझ में आ रहा है कि अगर शरीर के जू होंगे तो वो शरीर की बाहरी सरफेस पर रहेंगे, बिल्कुल ठीक है। किलनी होगी तो वो भी क्या रहेगी, शरीर के बाहर रहेगी। सिर के जू भी सिर के बाहर बालों में रहेंगे। लेकिन जो क्या होता है टैपवॉर्म होता है, जो फीताकृमि होता है, वो क्या होता है बॉडी के अंदर क्या होता है आपका एक तरीके से इंजेक्ट होता है और बेसिकली क्या करता है इंटरनल पैरासाइट का काम करता है। बॉडी के अंदर रहकर ही क्या करता है, हमसे ही न्यूट्रिएंट्स लेता है, हमसे ही पोषक पदार्थ लेता है और हमको ही डिजीज फैलाता है, रोग फैलाता है। तो आंसर हो जाएगा तुम्हारा ए फीताकृमि, जिसे तुम टैपवॉर्म कहोगे, तो आंसर आपका ए हो जाएगा। समझ रहे हो बिल्कुल भाई।
पंडित विवेक शांडिल, वी के मौर्य, उषा लोधी, ठीक है ना, आपका द्विवेदी जी। तो लगातार भाई जैसे विवेक शांडिल लगातार उत्तर दे रहे हैं भाई, तो बिल्कुल बाकी साथियों को भी भाई, दीपक शर्मा भी, ठीक है। तो भाई जितने भी प्यारे साथी जुड़े हुए हैं सभी लोग बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, और बाकी जितने साथी आंसर नहीं दे रहे हैं वो भी कोशिश करें कि इन्वॉल्व हो इस क्लास के अंदर। आप ये समझें कि आपकी क्लासरूम है और आपका टीचर आपको पढ़ा रहा है और सीधे लाइव में क्या कर सकते हैं, आप बातचीत कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। तो भाई साहब आपसी बातचीत ना करके थोड़ा सा क्लास की ध्यान, क्लास की तरफ ध्यान देके यहाँ क्लास के आंसर भी आप लोग देंगे। इससे होगा क्या कि क्या होगा, एक इंटरेक्शन होगा क्लास का और बढ़िया रहेगा। तो भाई जल्दी जल्दी क्या करो भाई, इंटरेक्टिव क्लास बनाने के लिए आंसर दो भाई लगातार, बिल्कुल समझ रहे हो मेरी बात ना, लगातार आंसर दो, मजा आएगा भाई, ठीक है। हो सकता है कि आंसर एक बार गलत हो, हो सकता है दो बार गलत हो, लेकिन साथियों आप एग्जाम में गलत नहीं होगा, समझ रहे हो ना। गलती अभी कर दो भाई, गलती अभी कर दो, एग्जाम में गलत मत करना। तो भाई क्या करो, अभी गलती कैसे पता चलेगी, आंसर दो, गलत होगा तुम्हें पता चलेगा मैंने क्या सोच के आंसर दिया था, आंसर क्या आया। तो बार बार जब ऐसा होगा ना, वो प्रोसेस में आएगी ना चीजें, तो उससे क्या होगा कि तुम फिर गलत करने से पहले सोचोगे कि यार उस बार ऐसा लगाया था गलत हुआ, मतलब इस बार ये आंसर होगा। तो ये क्या है भाई साहब, एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, बार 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 प्रैक्टिस करोगे, यहां पर आंसर दोगे भाई, गलत भी होगा कोई दिक्कत नहीं, कौन सा यहां पे मैं चाकू लेके खड़ा हूं, समझ कि गोप दूंगा कि अरे गलत कैसे हुआ ना, आंसर दो भाई, आंसर दो जल्दी जल्दी, ठीक है। चलो दिलीप जी कह रहे हैं सर आज मेरा पेपर है भाई, all the best Dilip ji, बढ़िया जाइए और क्या करिए, धूम मचा दीजिए जाके, ठीक है ना, बिल्कुल शानदार तरीके से पेपर देख के आना है और धूम मचा देना है और आके बताना कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। डैश <coughs> एस्कैरिस का सामान्य नाम है, dash is common name of Ascaris. तो जल्दी बता दो भाई साहब, एस्कैरिस का कॉमन नेम क्या हो जाएगा आपका, कॉमन नेम क्या हो जाएगा आपके एस्कैरिस का, फटाफट बता दो भाई। देखो भाई जो एस्कैरिस है उसका जो बेसिकली सामान्य नाम हो जाएगा, फटाफट आप सभी लोग बता दो, ठीक है। तो ध्यान में रखना है उसका राउंड वर्म नाम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, राउंड वर्म हो जाएगा, समझ गया मेरी बात ना, क्या हो जाएगा, राउंड वर्म हो जाएगा। क्योंकि देखो टैप वर्म तो किसका है, फीताकृमि का है, अच्छे से ध्यान में रखना, ये सब क्वेश्चन आते हैं। टैप वर्म किसका है, फीता कृमि का है, समझ गए मेरी बात ना। अर्थवॉर्म किसका है भाई साहब, तो ये केचुए का है, किसका है, केचुए का है। लेकिन अगर राउंड वर्म की बात करोगे तो राउंड वर्म हो जाएगा तुम्हारा एस्कैरिस का। बार बार कहता हूं केचुए के जैसा एनिमल है जिसमें क्या होता है, एक्चुअल आइस नहीं पाई जाती, केवल आई के जैसा स्ट्रक्चर पाया जाता है और तुम्हें लगेगा कि वो तुम्हें देख रहा है, लेकिन बेसिकली क्या है, केवल वो लाइट को समझने के लिए ही उसके अंदर आके पाई जाती है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तो जो तुम्हारा क्या होगा प्यारे मित्रों, जो तुम्हारा एस्कैरिस होगा, ये रहा देखो भाई एस्कैरिस, ये क्या है भाई साहब, एक्स, अब तुम्हारा क्या है, एक्स एस्कैरिस है, समझ गए ना। तो बेसिकली ये जो तुम्हारा एस्कैरिस है, ठीक है ना, इसे तुम क्या कहोगे, तो नाम क्या हो जाएगा तुम्हारा, राउंड वर्म कहोगे। और बेसिकली केचुए के जैसा ही दिख रहा है और यहां पर आंखें नहीं पाई जाती इस एस्कैरिस में, तो इस बात को ध्यान में लेके चलना है भाई साहब। एस्कैरिस भी तुम्हारे सामने आ चुका है, ठीक है।
अब देखते हैं भाई किस किस ने सही आंसर दिया है। कुछ लोगों ने सी, दिलीप दिलीप जी ने, दीपिका जी ने, है ना, सी आंसर दिया है। शालिनी द्विवेदी जी ने सी आंसर दिया है, ठीक है, बिल्कुल भाई। वी के मौर्य ने सी आंसर दिया। तो काफी मित्रों का आंसर बिल्कुल क्या है आपका सही है। आर एस लवर ने भी क्या कहा है, राउंड वर्म कहा है। इसे क्या कहा है भाई साहब, राउंड वर्म कहा है। तो बिल्कुल भाई ठीक है, उनका आंसर भी क्या होता है, बिल्कुल सही होता है, समझ गए ना। और अगर यहां पर कोई पूछ लेता भाई साहब फ्लैट वॉर्म, तो क्या लगाते भाई साहब, यहां पर एक बार और चलते हैं। अगर यहां पर फ्लैट वॉर्म नहीं है ना, हाँ एक और वॉर्म देख लो। अगर कोई कहे अगर कोई कहे कि फ्लैट वॉर्म बताओ, फ्लैट वॉर्म बताओ, तो फिर तुम क्या लगाते भाई, प्लेटी हेलमेंथीस। क्या लगाते, प्लेटी हेलमेन हेलमेंथीस लगा देते। देखो बेटा जो प्लेट लग रहा है, प्लेट प्लेट कैसी होती है, प्लेट तो बिल्कुल फ्लैट ही होती है ना, मतलब क्या होता है, चपटी होती है ना प्लेट। तो याद रखना है प्लेटी हेलमेंथीस को चपटे कृमि या फ्लैट वॉर्म कहा जाता है। फ्लैट होती है ना, प्लेट कैसी होती है, फ्लैट होती है। अब तुम्हें ध्यान में रहेगा फ्लैट मतलब क्या होगा, प्लेट। तो मतलब जो प्लेटी हेलमेंथीस होगी वो चपटे होंगे, चपटे कृमि कहलाएंगे तुम्हारे, आपके फ्लैट वॉर्म कहलाएंगे। तो देखो सब कुछ पता है, earthworm, round worm, tap worm, flat worm, चारों आपको वॉर्म यहां पर पता चल चुके हैं, समझ गए ना। तो बिल्कुल इसी तरीके से क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, फाड़ के आ देना, बिल्कुल बिल्कुल शानदार तरीके से क्या करना है, सॉल्व करना है। और भाई साहब अब सेशन को शेयर करने का समय आ चुका है, जल्दी जल्दी क्या कर दो भाई साहब, सेशन को उठाकर शेयर कर दो। लाइक क्यों नहीं बढ़ रहा है भाई साहब, जल्दी से लाइक करो यार, लाइक करो फटाफट फटाफट, जल्दी से लाइक कर दो भाई सेशन को जल्दी से। जितने भी अभी जितने भी बच्चे देख रहे हैं यहां पर, जल्दी जल्दी से क्या कर देना, लाइक कर देना, और उसके साथ साथ भाई साहब शेयर कर देना, और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ लेना। हम बहुत ही शानदार क्वेश्चन साथियों, वो क्वेश्चन जो अलग अलग समय पर अलग अलग परीक्षाओं में पूछे गए हैं, वही क्वेश्चन लेके आ रहा हूं, समझ रहे हैं मेरी बात ना। तो भाई साहब बड़े ही ध्यान से पढ़ेंगे और सेशन को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, ठीक है ना। चलो, निम्नलिखित में से कौन चूर्ण प्रवाह मोलस्का संघ से संबंधित नहीं है, फटाफट बता दो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है ना। ठीक है, तो यहां पर आंसर बताना है भाई, इनमें से कौन सा चूर्ण प्रवाह मोलस्का संघ से संबंधित नहीं है, तुम्हें बताना है इनमें से कौन सा तुम्हारा मोलस्का नहीं है, फटाफट बता दो भाई, मोलस्का नहीं है भाई, मोलस्का नहीं है तुम्हें बताना है, फटाफट बता दो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, कौन सा मोलस्का के अंतर्गत नहीं आएगा, ठीक है ना। तो भाई मैं देख रहा हूं कुछ लोग सी कह रहे हैं, ठीक है, डी और बी एक ही होगा सर, ठीक है, ठीक है। तो बिल्कुल भाई यहां पर क्या हो जाएगा, एंटी कोड इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, और उसका एग्जांपल कैटन हो जाएगा। तो भाई यहां पर आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा, बी हो जाएगा तुम्हारा एंटी एंटीडोन, एंटीडोन इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो ये बेसिकली जो एंटीडोन है वो बेसिकली किससे रिलेटेड नहीं है, ठीक है, तो याद रखना है तुम्हारा क्या हो जाएगा, ए, ये जो एंटीडोन हो जाएगा ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये मोलस्का से रिलेटेड नहीं है, बाकी सब मोलस्का से रिलेटेड है। क्लियर है? चलो भाई ये देखो भाई, ये रहे तुम्हारे क्या, मोलस्का, ठीक है। मोलस्का के बारे में बताना चाहूंगा, मोलस्का के बारे में बताना चाहूंगा। देखो बेटा, जो मोलस्का होते हैं वो कोमल शरीर वाले जीव होते हैं, इनको ध्यान में रखना। कोमल शरीर वाले जीव होते हैं मतलब सॉफ्ट उनका क्या होता है, बॉडी होता है। समझ गया मेरी बात ना, क्या होता है आपका, सॉफ्ट बॉडी होती है किसकी भाई साहब, तो ध्यान में रखना मोलस्कास की। अब वो सॉफ्ट बॉडी बेटा किसी न किसी शील्ड में प्रोटेक्ट होगी, तो ध्यान में रखना है कि हमेशा मोलस्कास के ऊपर क्या पाई जाएगी, कोई ना कोई क्या पाई जाएगी, आप बोल सकते हैं कि आ, कवरिंग पाई जाएगी चारों तरफ, समझ गए, कोई ना कोई शील्ड पाई जाएगी, जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं। तो इनका शरीर क्या होता है, कोमल होता है। जैसे ऑक्टोपस है तो ऑक्टोपस का शरीर भी क्या है भाई साहब, कोमल है। ये बेसिकली किसके अंतर्गत आते हैं, ध्यान में रखना, मोलस्का के अंतर्गत आते हैं। तो बेटा मोलस्का कोमल शरीर वाले जीव होते हैं, समझ गए, इतना तुम्हें ध्यान में रखना है, समझ गए ना, बिल्कुल भाई, हाँ क्लियर है बिल्कुल। तो बेहतर तरीके से क्या करना है, आपको चीजें समझते चलना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं भाई साहब और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, ठीक है, और कहीं जाना नहीं है क्योंकि भाई साहब आज की क्लास के भी आपके नॉलेज बूस्टर फैक्ट आपका इंतजार कर रहे हैं, तो भाई लास्ट तक जुड़े रहना है और सेशन को शेयर करते हुए चलना है, समझ गए ना। बताओ यहां पर अगला क्वेश्चन है तुम्हारा कि भाई निम्न में से कौन सा जीव मोलस्का परिवार से संबंधित है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताओ इनमें से कौन सा जीव मोलस्का परिवार से संबंधित है। तो फटाफट बता दो भाई, मोलस्का परिवार से भाई कौन सा संबंधित है, फटाफट आपको बताना है, ठीक है। इनमें से कौन सा जीव मोलस्का परिवार से आपका क्या है, संबंधित है, फटाफट बता दो भाई साहब। तो आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा, जो घेंगा हो जाएगा प्यारे साथियों, समझ गया ना, क्या हो जाएगा, स्नेल हो जाएगा। अरे बार बार कहा है भाई साहब, स्नेल के चारों तरफ भी क्या पाई जाती है, कवरिंग पाई जाती है ना। तो जो स्नेल होगा वो क्या होगा तुम्हारा, ध्यान में रखना, मोलस्का परिवार का क्या होगा, सदस्य होगा, समझ गए ना। कॉकरोच की अगर तुम बात करोगे तो ये कहां पर आएगा सर, ये आपका इंसेक्टा में आएगा। कहां पर आएगा, इंसेक्टा में आएगा, मतलब कीट वर्ग में आएगा तुम्हारा कॉकरोच, क्योंकि भाई साहब इसमें छह टांगे होती हैं और छह टांगे कीट वर्ग का क्या होती है, लक्षण होती है। केचुए की बात करोगे तो ये संघ एनिलिडा में आएगा, कहां पर आएगा, फाइन फाइलम एनिलिडा में आएगा। और एनिलिडा में बेसिकली क्या होता है आपका, सेगमेंटेड बॉडी होती है, खंड युक्त शरीर होता है, खंड युक्त शरीर होता है, मतलब सेगमेंटेड बॉडी होती है। इस बात को तुम्हें ध्यान में रखना है। आप में इसमें 100 से 120 क्या पाए जाते हैं, बॉडी में खंड पाए जाते हैं। स्टार मछली बेसिकली काइनोडर्मेटा के अंतर्गत आती है, तो जो घेंगा हो जाएगा तुम्हारा वो क्या हो जाएगा भाई साहब, मोलस्का फैमिली से रिलेटेड हो जाएगा। इतना तुम्हें ध्यान में रखना है, समझ गए ना।
तो क्लियर है इतनी सारी चीजें ना? बिल्कुल भाई। तो आंसर क्या हो जाएगा भाई साहब? आंसर हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा तुम्हारा क्या, घेंगा will be the right answer. तो भाई साहब जल्दी जल्दी सेशन को शेयर वगैरह करने की जो क्या है एक तरीके से जो तकलीफ मैं आपको देता हूं वो तकलीफ दोबारा दे रहा हूं। सेशन को शेयर करो और क्या करो भाई, फटाफट ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ो, क्योंकि नॉलेज बूस्टर फैक्ट भी तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं आगे। ये देखो भाई साहब, ये दिख रहा है, ये क्या है भाई साहब? तो यहां पर क्या है तुम्हारा जो मोलस्का के जितने भी तुम्हारे जीव जंतु हैं ये तुम्हें दिख जाएंगे मोलस्का के, समझ गए ना। ये तुम्हारी स्लेन रही, ये तुम्हारा क्या रहा भाई आपका ऑक्टोपस रहा, समझ गए ना। तो ये तमाम जो जितने भी तुम्हें जीव दिख रहे हैं, ये यूनियो रहा, समझ गए मेरे मतलब पाइला रहा। तो ये सब किसके हैं तुम्हें ध्यान में रखना है, ये सब है साथियों तुम्हारे मोलस्कास के, समझ रहे हो। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं। अच्छे से बताते जाना भाई, फटाफट फटाफट। निम्नलिखित में से कौन सा जंतु गर्म रक्त वाला होता है? Which of the following animal is hot is it bloody? तो जल्दी बता दो भाई, हॉट इज इट ब्लडी मतलब कि गर्म खून वाला जानवर कौन सा होगा? कबूतर, मछली, मेंढक या मगरमच्छ? तो फटाफट बता दो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो बेटा राइट आंसर तुम्हारा कबूतर हो जाएगा, कबूतर हो जाएगा। तो जो पीजन होता है वो क्या होता है प्यारे साथियों, आपका गर्म खून वाला क्या होता है, जंतु होता है। इस बात को ध्यान में रखना है, समझ गए? ठीक है, क्लियर है, सारी चीजें समझ में आ रही मेरी बात ना? क्लियर है? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, कबूतर हो जाएगा इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं और देखेंगे कि भाई क्या कहता है अगला क्वेश्चन। इनमें से कौन सी वायु से भरी शारीरिक गुहा है? फटाफट बता दो भाई। Which of the following is an air filled body the cavities, मतलब इनमें से कौन सी कैविटी क्या है जिसके अंदर क्या होती है तुम्हारी एयर पाई जाती है, मतलब आप बोल सकते हो कि क्या पाई जाती है, आपकी वायु पाई जाती है, तुम्हें बताना है। साइनस, हड्डी, उपास्थि या टेंडन। साइनस, बोन, आप बोल सकते हैं कि भाई कार्टिलेज या टेंडन, समझ गए ना, कार्टिलेज या टेंडन। तो देखना बेटा यहां पर जो साइनस है, साइनस है, इसके अंदर क्या पाई जाती है भाई साहब, आपकी एयर फिल्ड कैविटी होती है आपकी साइनस। बाकी हड्डी और उपास्थि और टेंडन, मतलब बोन, कार्टिलेज और टेंडन क्या होता है, इस ये इसके अंदर क्या नहीं पाई जाती, आपकी एयर नहीं पाई जाती है। इस बात को ध्यान में रखना है, समझ गए ना, बिल्कुल ठीक है। क्या वर्ड है भाई राहुल विश्वकर्मा, क्या वर्ड है? अरे भाई सुनो तो मैं क्या कह रहा हूं भाई, मैंने तुम्हें क्या बताया था, पक्षियों की जो हड्डियां होती हैं वो क्या होती हैं, लचीली होती हैं, उसके अंदर हवा भरी होती है, मैंने तुम्हें बताया था ना, खोखली होती है, बस वही है भाई, वही है भाई साइनस, समझ गया मेरी बात ना, क्लियर है क्या कहना चाह रहा हूं मैं? तो उसकी मतलब मेनली आप बोल सकते हो पक्षियों की हड्डियों के अंदर कैविटी पाई जाती है, उसमें हवा भरी होती है, तभी तो वो हल्के तरीके से उड़ पाते हैं, समझ रहे हो ना, इसलिए वो हल्के तरीके से उड़ पाते हैं, इतना तुम्हें ध्यान में रखना है।
समझ रहे हो कि नहीं? क्लियर है सारी चीजें? तो आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा? ए हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। केचुआ निम्न में से कौन से प्राणी संघ से संबंधित है? जल्दी से बता दो भाई। Earthworm belongs to which of the following animal federation. तो जल्दी बताओ जो तुम्हारा अर्थवॉर्म है वो किससे संबंधित है? ऑर्थोपोडा, मोलस्का, एनिलिडा या प्रोटोजोआ। तो भाई बड़ा ही आसान है इसका आंसर, एनिलिडा इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एनिलिडा राइट आंसर हो जाएगा। एनिलिडा का मतलब ही होता है सेगमेंटेड बॉडी वाले जितने भी क्या है तुम्हारे जीव है वो सब आते हैं यहां पर, समझ गए ना। ऑर्थोपोडा में आपको बता दूं जो क्या होते हैं आपके जुड़े हुए पैर वाले, कंबाइंड लेग, क्या होता है प्यारे साथी? जुड़े पैर या कंबाइंड लेग्स वाले जो जीव होते हैं वो कहां पर आते हैं भाई साहब? आपके ऑर्थोपोडा में आते हैं, क्योंकि ऑर्थो का मतलब होता है पैर और पोडा का मतलब होता है जुड़ा हुआ। ऑर्थो मतलब पैर, पोडा मतलब जुड़ा हुआ, मतलब संधि युक्त पाद, मतलब आप बोल सकते हैं जो कनेक्टेड लेग्स होते हैं आपके, जुड़े हुए क्या होते हैं? पैर होते हैं। ऐसे जो जीव होते हैं वो किसमें आते हैं? ऑर्थोपोडा में आते हैं। समझ गया मेरी बात ना, ठीक है ना। तो ये रहा तुम्हारा क्या बेटा, जो एनिलिडा जी एक मतलब ये जो तुम्हारा क्या रहा, केचुआ रहा, जो कि कहां पर आता है? एनिलिडा में आता है। तो भाई साहब ये तुम्हारा अर्थवॉर्म है, समझ गए ना, जो एनिलिडा के अंदर तुम्हें देखने को मिल जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जल्दी से देखते हैं क्या कह रहा है भाई साहब ये क्वेश्चन, जल्दी जल्दी बताओ इसका राइट आंसर। ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? What is the colour of octopus blood? लाल, नीला, गुलाबी या फिर काला? फटाफट बता दो ऑक्टोपस का ब्लड भाई साहब किस कलर का तुम्हें देखने को मिल जाएगा भाई, फटाफट आंसर बता दो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो ऑक्टोपस का ब्लड आपको किस रंग का देखने को मिल जाएगा? तो ध्यान में रखना है इसका ब्लड होगा तुम्हारा नीला देखने को मिलेगा। कैसा देखने को मिलेगा भाई साहब? नीला देखने को मिलेगा। तो आंसर क्या लगा देना है? ब्लू लगा देना है। समझ गए मेरी बात ना, तो आंसर ब्लू हो जाएगा। चलो भाई ये देखो भाई, ये रहा तुम्हारा क्या, ऑक्टोपस रहा, इसका ब्लड क्या होगा तुम्हारा, ब्लू होगा। समझ रहे हो ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं और देखते हैं क्या कह रहा है भाई साहब ये क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है। तो आंसर ब्लू ही हो जाएगा, बिल्कुल सही। काफी लोगों ने आंसर सही लगाया है, शिवम सिंह से लेके संदीप से लेके बहुत सारे लोग, ठीक है ना, बहुत सारे लोगों ने सही आंसर दिया है। किस वर्ग के जानवरों की त्वचा शुष्क और ग्रंथि विहीन होती है? Which class of animal have dry skin and without a gland? मतलब कि ना तो ग्लैंड पाई जाएगी और ना ही क्या होगी तुम्हारी ड्राई स्किन पाई जाएगी। तो बताना है आपको क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। समझ गए मेरी बात ना, क्या हो जाएगा राइट आंसर, समझ गए। तो देखो उभयचर, स्तनधारी, पक्षी वर्ग या सरीसृप, तो फटाफट बता दो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर आप सभी लोगों का। तो ध्यान में रखना है जो सरीसृप होंगे, सरीसृप होंगे मतलब जो रेप्टाइल्स होंगे वो क्या होंगे, उनकी बॉडी कैसी होगी आपकी, एक तरीके से बोल सकते हो आपकी त्वचा शुष्क होगी, ड्राई होगी और ग्रंथि विहीन मतलब ग्लैंड लेस रहेंगे वो। तो याद रखना है रेप्टाइल्स रहेंगे आपके, सरीसृप वर्ग रहेंगे, समझ गए ना। तो बिल्कुल आंसर डी सही है।
जिसने भी डी आंसर दिया है वो क्या है, बिल्कुल सही है। और भाई साहब कहीं नहीं जाना है क्योंकि लास्ट में नॉलेज बूस्टर फैक्ट हमें करने हैं और जो कि ऐसे प्रश्न होते हैं जो सीधे तौर पर तुम्हें पेपर में देखने को मिल जाते हैं। तो भाई साहब कहीं नहीं जाना है, जुड़े रहना है बहुत शानदार तरीके से, ठीक है भाई। तो बिल्कुल कहीं नहीं जाना है और ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम सेशन को क्या करना है, शेयर करना है आप सभी लोगों को। तो जल्दी जल्दी भाई साहब शेयर करो और आंसर दो भाई, क्या कह रहा हूं मैं, आंसर दो फुर्ती के साथ। चलो, पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? Which of the, which is the only bird that can fly backward? फटाफट बता दो भाई, हमिंग बर्ड, कीवी, अल्ट्रा एल्बाट्रॉस या फिर बाज। उल्टा उड़ने वाला पक्षी बताना है तुम्हें कौन सा हो जाएगा, मतलब उल्टे की तरफ, समझ रहे हो ना, लोग सामने उड़ते हैं वो उल्टा उड़ता है, तो ध्यान में रखना है जो हमिंग बर्ड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, हमिंग बर्ड हो जाएगा प्यारे मित्रों, वो क्या होता है आपका उल्टा उड़ने वाला क्या है, जानवर है, इतना तुम्हें ध्यान में रखना है। समझ गए मेरी बात ना, हमिंग बर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं भाई। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, त्वचीय श्वसन डैश में होता है। फटाफट बता दो भाई साहब, त्वचीय श्वसन किसमें होगा, आपको बताना है फटाफट इसका राइट आंसर कि भाई त्वचीय श्वसन इनमें से किसमें तुम्हें देखने को मिल जाएगा। एक तो तुम्हें मेंढक में बताया ही था, मेंढक में, उसके अलावा यहां पर भाई पक्षियों में, इंसानों में, केचुए में या मछलियों में, तो बेटा याद रखना है केचुए में किसमें होता है, केचुए में मतलब अर्थवॉर्म में होता है क्या भाई, याद रखना है तुम्हारा क्या, त्वचीय श्वसन होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, केचुआ हो जाएगा, ठीक है। और भाई तेजी के साथ सेशन को शेयर करेंगे और लाइक वगैरह कर दो यार, जोर लगा के लाइक कर दो फटाफट। जो भी नए स्टूडेंट आए हुए हैं जल्दी जल्दी भाई साहब लाइक का बटन दबा के ही वापस जाना है क्लास से, और लास्ट में जाना है पूरी क्लास खत्म होने के बाद knowledge booster fact for exam भी तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, उन क्वेश्चन को जरूर करके जाना क्योंकि वो फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चन रहेंगे। और देखो हम यहां पर क्या कर रहे हैं, मेनली बायो कवर कर रहे हैं और लास्ट में नॉलेज बूस्टर क्वेश्चन में फिजिक्स और केमिस्ट्री भी कवर हो जाएगी। मतलब इस साइंस की क्लास से तुम्हें बायो भी मिल जाएगा, फिजिक्स भी मिल जाएगा, केमिस्ट्री भी मिल जाएगा। डेली अगर पांच पांच और पांच पांच केमिस्ट्री और पांच पांच फिजिक्स के भी क्वेश्चन करोगे तो भाई बहुत अच्छा हो जाएगा, और बायो के तो हम डेली क्वेश्चन लगा ही रहे हैं। तो ओवरऑल तुम्हारा क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा ओवरऑल क्या आपका साइंस, ठीक है। अच्छा, अब केचुए में अगर मैं बोलूं केचुए का उत्सर्जन अंग क्या है, तो क्या आंसर बताओगे? उत्सर्जन अंग कमेंट कर दो जल्दी से भाई। एक्सक्रीटरी ऑर्गन, केचुए का आपका एक्सक्रीटरी ऑर्गन की अगर हम बात करें तो नेफ्रीडिया हो जाएगा भाई साहब। क्या हो जाएगा? नेफ्रीडिया हो जाएगा। तो नेफ्रीडिया के थ्रू क्या करता है ये, एक्सक्रीजन करता है, उत्सर्जन करता है और बेसिकली आपका सांस स्किन से लेता है। समझ गया मेरी बात ना? बिल्कुल भाई साहब। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर हो जाएगा भाई साहब आपका केचुआ हो जाएगा। समझ रहे हो ना? बिल्कुल।
चलो इसका राइट आंसर बताएंगे भाई साहब, क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। पक्षी वर्ग में होती है, बहुत अच्छी क्वेश्चन है भाई। Birds are in which category, तो आपको बताना है पक्षी वर्ग में होती है आपको बालों के बिना शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा, पंखों के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा, पंखों के बिना शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा, या बालों के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा। तो भाई साहब कुछ थोड़ा अलग सा क्वेश्चन है ये, तुम्हें बताना है कि क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो देखो बेटा, बाल तो होते हैं पक्षी में, तो बालों के बिना ये तो भाई कैंसिल ही हो जाएगा। यहां पर पंखों के बिना तो ये भी कैंसिल हो जाएगा, पंख भी होते हैं। बालों के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा, और यहां पर बचा पंखों के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा, तो आंसर हो जाएगा पक्षी वर्ग की सबसे खास बात है उसके पास पंख पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? पंख पाए जाते हैं। तो भाई पंखों के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा उसका क्या होगा? अच्छा, मतलब बिल्कुल सही कैरेक्टरिस्टिक होगा, dry and glandular skin with feathers. तो भाई आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा कि भाई आपका आप बोल सकते हैं ग्लैंडलेस स्किन पाई जाती है और होती है वो ड्राई। तो आंसर हो जाएगा प्यारे मित्रों बी। समझ रहे हो ना? अच्छा क्या हो गया भाई प्रिंसी सोनी जी, क्या हो गया भाई, गुस्सा क्यों है आप? ठीक है ठीक है। तो भाई ब्रजेंद्र झारिया और भाई दीपिका तिवारी, सैम यादव, फटाफट आंसर देंगे मेरे प्यारे छात्रों, जल्दी जल्दी आंसर दो और भाई सेशन को शेयर करते चलो फटाफट फटाफट, जल्दी जल्दी शेयर करते चलो भाई, जल्दी जल्दी क्या करना है, शेयर करना है तुम्हें सेशन को। देखो भाई इसका आंसर बताओ, अधिकांश सरीसों में एक डैश होता है, फटाफट बता दो भाई क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है भाई, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? सरीसृपों, सरीसृपों में मतलब जो रेप्टाइल्स होते हैं, अधिकांश सरीसृपों में एक डैश होता है। जल्दी से बता दो भाई क्या होता है। Most reptiles, reptiles have a, मतलब बेसिकली क्या होता है, जो सरीसृप होते हैं, सांप वगैरह का जो वर्ग होता है, उसमें तुम्हें बताना है बेसिकली क्या होता है। यहां से जल्दी से भाई साहब आंसर आप लोग बता दो। तो ध्यान में रखना, चार कक्षीय हृदय, अपूर्ण तीन कक्षीय हृदय, तीन कक्षीय हृदय या द्विकक्षीय हृदय। तो याद रखना है थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है भाई साहब। क्या होता है? तीन कक्षीय हृदय होता है भाई साहब। कितने कक्षीय हृदय होता है? तीन कक्षीय हृदय होता है। एकमात्र अपवाद मैंने तुम्हें बताया था, एकमात्र अपवाद मैंने तुम्हें बताया था, वो क्या था तुम्हारा, याद रखना है, क्या बताया था तुम्हारा, एक तरीके से मगरमच्छ बताया था, समझ गए ना। तो याद रखना अधिकांश जो सरीसृप होते हैं उसमें तीन कक्षीय हृदय होता है, मतलब कि तीन चैम्बर। जैसे मछली होती है तो मछली में भी कितने आपके होते हैं, तो ध्यान में रखना है मछली में भी तीन चैम्बर ही होते हैं, समझ रहे हो मेरी बात ना। तो आंसर हो जाएगा तुम्हारा थ्री चैम्बर्ड हार्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
बता दो भाई, डैश समूह से संबंधित पशुओं में जुड़े हुए पैर होते हैं। बड़ा ही आसान है, एलिमन animals belongs to dash group have fused legs, या फिर बोल सकते हो अटैच्ड लेग्ड पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं तुम्हें बताना है, फटाफट जल्दी बताओ। अटैच्ड लेग किसमें पाए जाते हैं? तो देखो बेटा, ऑर्थो का मतलब क्या होता है? ऑर्थो का मतलब होता है पैर, और पोडा का मतलब क्या होता है? जुड़ा हुआ। पोडा का मतलब होता है जुड़ा हुआ। तो बेसिकली क्या हो जाएगा तुम्हारे ऑर्थोपोडा हो जाएंगे, जिसमें क्या पाया जाता है? कंबाइंड लेग पाए जाते हैं। आंसर हो जाएगा तुम्हारा ऑर्थोपोडा। <coughs> समझ गए मेरी बात ना? <coughs> ऑर्थोपोडा में क्या होंगे तुम्हारे कंबाइंड लेग या जुड़े हुए पैर पाए जाएंगे। तो तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? Arthropoda will be the right answer of this question. तो भाई साहब ऑर्थोपोडा लगा देना है और आगे बढ़ जाना है। समझ गए मेरी बात ना? चलो भाई क्लियर है सारी चीजें ना? बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। ये देखो भाई साहब, ये जो तुम्हें तमाम फोटो दिख रही है ना, मतलब ये क्या हो जाएगा तुम्हारा झींगा मछली हो जाएगा, ये क्या हो जाएगी भाई साहब तुम्हारा केकड़ा हो जाएगा, ये तिलचट्टा या कॉकरोच हो जाएगा, ये मक्खी हो जाएगी, ये बिच्छू हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा वह सेंटीपीड हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा तुम्हारा झिंगूर हो जाएगा। तो ये जितने भी तुम्हें यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स दिख रहे हैं ये सब क्या है प्यारे मित्रों? तो ये सब है तुम्हारे ध्यान में रखना ऑर्थोपोडास है। क्या है भाई साहब? ऑर्थोपोडास है। समझ गए मेरी बात ना? <clears throat> तो बेसिकली जो ऑर्थोपोडा होंगे उनमें क्या पाए जाएंगे? कंबाइंड लेग पाए जाएंगे। इतना तुम्हें ध्यान में लेके चलना है। समझ गए मेरी बात ना? और ये क्या करेंगे प्यारे साथियों, ये क्या करेंगे बेसिकली आपके जुड़े हुए पैर वाले जीव कहलाएंगे। समझ गए मेरी बात ना? चलो भाई अब देखो यहां पर थोड़ा सा क्या कर लेते हैं भाई साहब, आप हम हम कर लेते हैं आपका क्या knowledge booster fact for exam कर लेते हैं। चलो भाई साहब knowledge booster facts for exam आपके आ चुके हैं। अब फटाफट क्या कर दो, सेशन को उठाकर आप लोग क्या करेंगे, शेयर करेंगे और अपने ज्यादा से ज्यादा साथियों को जोड़ेंगे इस सेशन से। देखो भाई पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कार बैटरी में प्रयुक्त एसिड क्या है भाई? फटाफट बता दो कि <clears throat> कार की बैटरी में जो तुम्हारा एसिड यूज होता है वो कौन सा एसिड है। ठीक है, हिंट देता हूं, उसे कहा जाता है अम्लों का राजा, उसे कहा जाता है अम्लों का राजा कहा जाता है। अब तो तुम बता दोगे, समझ गए ना। अच्छा अब यहां एक चीज से यह कंफ्यूज मत होना, मैंने अम्लराज नहीं कहा है, मैंने अम्ल राज बिल्कुल नहीं कहा है भाई साहब। ये मत समझना कि मैंने अम्ल राज या एक्वा रेजिया की बात की है, मैंने आपको कहा है अम्लों का राजा। तो अब तुम्हें यहां एक चीज और बताऊंगा कि जो अम्लों का राजा होता है, समझ गया मेरी बात ना, <clears throat> ठीक है, जो अम्लों का राजा होता है, ठीक है, ठीक है, जो अम्लों का तुम्हारा राजा होता है बेसिकली, अरे भाई जो तुम्हारा स्पंज वगैरह है ना वो पोरीफेरा में आते हैं, स्पंज वगैरह जो होते हैं ना वो पोरीफेरा में आते हैं भाई सब ध्यान में रखना, ठीक है। और बताऊंगा डिटेल में, ठीक है, अभी फिलहाल याद रखना स्पंज। तो जो H2SO4 होता है प्यारे मित्रों, इसका आंसर क्या हो जाएगा? कार की बैटरी में जो एसिड यूज होता है सल्फ्यूरिक एसिड यूज होता है, क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड को अम्लों का राजा कहा जाता है। अम्ल राज की बात करोगे तो HCl और HNO3, HCl और HNO3 three ratio one में अटैच होने से बनता है अम्लराज। और अम्लों का राजा मतलब बोल सकते हैं किंग ऑफ एसिड्स तुम्हारा H2SO4, जिसे तुम कहते हो सल्फ्यूरिक एसिड। क्या कहते हो? सल्फ्यूरिक एसिड कहते हो। तो वो बैटरी में क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। सर इसे सल्फ्यूरिक एसिड क्यों कहा जाता है? तो मेरे प्यारे मित्रों देखो, अगर गौर से देखोगे तो S फॉर सल्फर आ रहा है, इसीलिए सल्फ्यूरिक एसिड, बात खत्म, समझ रहे हो ना। और तेजी के साथ सेशन को शेयर करोगे। देखो भाई विरंजक चूर्ण क्या है, ब्लीचिंग पाउडर क्या है भाई साहब, ये तुम्हें बताना है। तो ब्लीचिंग पाउडर फटाफट बता दो। तो देखो भाई इसका फॉर्मूला क्या होता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है। बहुत ही अच्छा क्या है आंसर हो जाएगा। सेशन को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना भाई। आंसर क्या हो जाएगा, calcium, calcium, C A for calcium, O for oxy, O for क्या हो जाएगा ऑक्सी, और Cl2 floor chloride, समझ गए, क्लोराइड। तो इस तरीके से देखो तुम्हें नाम रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद चीख चीख के अपना नाम बता रहा है कि भैया सी ए फॉर कैल्शियम लिख दो, ओ फॉर क्या हो जाएगा ऑक्सी हो जाएगा, Cl2 मतलब क्या हो जाएगा क्लोराइड हो जाएगा। तो बेसिकली क्या है तुम्हारा जो विरंजक चूर्ण है मतलब क्या हो जाएगा कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड हो जाएगा। इस बात को तुम्हें ध्यान में लेके चलना है। अच्छा सर ये जो कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड इसका काम क्या होता है? तो बेटा ध्यान में रखना है कि भाई आपको मैं बताऊं, जब आप क्लोरोफिल्म क्लोरो फॉर्म बनाते हो, क्लोरोफॉर्म बनाते हो, तो क्लोरोफॉर्म में जो पहला स्टेप होता है क्लोरोफॉर्म बनाने का वो क्या होता है कि भाई आप इसमें विरंजक चूर्ण में मतलब ब्लीचिंग पाउडर में आप वाटर को रिएक्ट कराते हो, समझ गए मेरी बात ना। तो पहला प्रोसेस क्या होता है, CaOCl2 में आप क्या करते हो H2O का रिएक्ट कराते हो, जिससे क्या बनता है तुम्हारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है और क्लोरीन गैस बाहर निकलती है। तो सर यहां से दूसरा क्वेश्चन क्या तैयार हो गया, तो देखो बेटा और कौन कौन से क्वेश्चन यहां से तैयार हो गए। देखो सबसे पहले विरंजक चूर्ण का तुम्हें फॉर्मूला पता चल गया, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। अब यह पूछेगा किसको बनाने में इसका यूज किया जाता है, क्लोरोफॉर्म को बनाने में इसका यूज किया जाता है, समझ गए मेरी बात ना। दूसरा क्वेश्चन समझ गए ना। फिर क्या क्वेश्चन आ सकता है कि भैया जब विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर को जल में घोला जाता है तो कौन सी गैस निकलती है? तो भैया Cl2 मतलब क्लोरीन गैस पास होती है, समझ गए मेरी बात ना। क्लोरीन गैस क्या होती है आपकी निकलती है, कब निकलती है? जब विरंजक चूर्ण को जल से मतलब आपका ब्लीचिंग पाउडर वाटर से रिएक्ट करता है तो क्या होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और क्या निकलता है मेरे प्यारे मित्रों आपका क्लोरीन गैस निकलती है। इतना तुम्हें ध्यान में रखना है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम बताना है, तो फटाफट बता दो भाई ब्लीचिंग पाउडर का क्या हो जाएगा तुम्हारा रासायनिक नाम क्या हो जाएगा, फटाफट बता दो, ठीक है। ब्लीचिंग पाउडर का क्या हो जाएगा तुम्हारा रासायनिक नाम तुम्हें बताना है, क्या होगा भाई? <clears throat> ठीक है, फटाफट बता दो भाई साहब क्या हो जाएगा। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम बताना है, फटाफट बता दो। कैल्शियम हाइपोक्लोराइड कह रहे हैं कुछ लोग भाई, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। तो ब्लीचिंग पाउडर का नाम क्या हो जाएगा भाई साहब, ध्यान में रखना है, ब्लीचिंग पाउडर कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड ही हो जाएगा। समझ गया मेरी बात ना? ब्लीचिंग पाउडर हो जाएगा आपका, विरंजक चूर्ण बोल दो या ब्लीचिंग पाउडर बोल दो, बात एक ही है। देखो भाई यहां हिंदी में लिख दिया, ऊपर इंग्लिश में था, समझ गए ना। कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड हो जाएगा भाई साहब, यही है, सेम ही है, समझ गए ना। मतलब ऊपर इंग्लिश में था या हिंदी में था, या तो तुम ब्लीचिंग पाउडर बोल दो या विरंजक चूर्ण बोल दो, बात एक ही है। तो आंसर हो जाएगा तुम्हारा क्या, क्या हो जाएगा भाई, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ऊपर से देख के भी सही नहीं कर पा रहे हो, ओहो, ऊपर से देख के भी सही नहीं हो रहा भाई साहब यहां तो। चलो अगला क्वेश्चन भाई जल्दी बता दो अगला क्वेश्चन क्या है, और देखते हैं कौन कौन इसका सही आंसर देता है। क्या पूछा गया भाई साहब, चूना पत्थर का रासायनिक नाम पूछा गया है, फटाफट बता दो भाई साहब क्या होगा तुम्हारे चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा भाई, चूना पत्थर का रासायनिक नाम। तो देखो बेटा चूना पत्थर का रासायनिक नाम हो जाएगा तुम्हारा कैल्शियम ऑक्साइड। क्या हो जाएगा, कैल्शियम, कैल्शियम ऑक्साइड हो जाएगा। समझ गए मेरी बात ना। तो ये बेसिकली क्या है, ऑक्साइड, लाइमस्टोन कहोगे तुम इसे, ये होगा तुम्हारा क्या, चूना पत्थर, समझ गए ना, सीएओ हो जाएगा। अच्छा सुनो, अगर कोई बोले कि भाई आपका बिना बुझा हुआ चूना, तो भी यही है। अगर कोई बोले कि भाई बिना बुझा चूना, अगर कोई पूछ दे, बिना बुझा चूना पूछ दे, समझ गए मेरी बात ना, मतलब बोल दे लाइम स्टोन कह दे इंग्लिश में, क्या कह दे भाई साहब, लाइम स्टोन कह दे, तो भाई साहब लाइम स्टोन क्या हो जाएगा, तो मेरे <clears throat> प्यारे मित्रों <clears throat> तुम्हारा जो लाइम स्टोन होगा वो भी क्या होगा, कैल्शियम ऑक्साइड हो, ऑक्साइड हो जाएगा, समझ रहे हो ना। अब यहां पर सुनो, अब यहां पर सुनो, अगर कोई पूछ दे तो देखो यहां पर क्या है, चूना पत्थर पूछा है। अगर कोई कह दे कि भाई बुझा हुआ चूना, ये बिना बुझा हुआ है, कोई बुझा हुआ चूना पूछ दे, लाइम वाटर पूछ दे, तो देखो बुझाने के लिए क्या करोगे, चूना पत्थर में पानी डाल दोगे। तो देखो बेटा डाल दो पानी, भैया ये कैल्शियम ऑक्साइड का पत्थर था, इसमें हमने H2O डाल दिया, पानी डाल दिया, ये किसमें बदल जाएगा, तो मेरे बेटे ये बदल जाएगा आपका किसमें, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में बदल जाएगा। समझ गए मेरी बात ना, किसमें बदल जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में बदल जाएगा। तो मेरे बेटे जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है ये बुझा हुआ चूना है। क्या है सर, बुझा हुआ चूना है, जिसे तुम क्या कहोगे, लाइम वाटर कहोगे भाई साहब, क्या कहोगे, लाइम वाटर कहोगे। समझ गए ना, बिल्कुल क्लियर है। अच्छा, और यहां पर अब आपका फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ, इनका आंसर मुझे कहां चाहिए, कमेंट बॉक्स के अंदर चाहिए। क्वेश्चन को क्या कर लो, नोट डाउन कर लो भाई साहब, समझ गए ना। सोडा लाइम किसका मिश्रण है ये बता देना। इसके बाद कौन सा यौगिक अम्लीय और क्षारीय दोनों की तरह व्यवहार करता है ये बता देना, और खाने के सोडे का फॉर्मूला बता देना। क्या बता देना, फॉर्मूला बता देना। समझ गया मेरी बात ना। तो भाई साहब जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स के अंदर के आंसर आ जाने चाहिए, और साथियों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि ये सेशन तुम्हें कैसा लगा। जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।